नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग thermodynamic and thermostatic steam trap के एडवांटेज एंड disadvantages के बारे में बात करेंगे। देखिए, steam trap के ऊपर ऑलरेडी मैंने दो वीडियो अपलोड कर रखा है, जिसमें पहले पार्ट में मैंने steam trap का working principle बताया था, वो के inverted bucket steam trap यानी mechanical steam trap कैसे काम करता है, float type of steam trap कैसे काम करता है और steam trap की ज़रूरत कैसे होती है, Water Hammer के बारे में बताया था मैंने। फिर सेकेंड पार्ट में मैंने thermodynamic and thermostatic steam trap के working principle के बारे में बात की थी और फिर inverted bucket steam trap का एडवांटेज एंड disadvantages के बारे में बात किया था। अब नेक्स्ट पार्ट, ये पार्ट रह गया था, इस पार्ट में हम लोग थर्मोडायनेमिक और thermostatic steam trap के एडवांटेज एंड disadvantages के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, thermodynamic steam trap कैसे काम करता है, इसका working principle आप हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप देख लीजिएगा। वहाँ पे मैंने दिखाया था कि thermodynamic steam trap, जैसे ये देखिए, ये एक्चुअल कट कटआउट इमेज है thermodynamic steam trap का। और इसमें जो आप देखोगे कि अगर इसके एडवांटेज और disadvantages की बात करें तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसमें जो डिस्क है, ये वाला जो पार्ट है, यही एक चीज़ है जो मूवेबल है। यानी इसमें एक सबसे बड़ा बात है कि बाकी सभी पार्ट चीज़ें स्टेशनरी है और ओनली एक डिस्क है, ओनली वही एक मूवेबल पार्ट है। और आपको पता है किसी भी इक्विपमेंट में अगर जो आ, मतलब रोटरी पार्ट हो या जो मूव करता है उसी में इरोजन कोरोजन और चीज़ें मेंटेनेंस का ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। अगर स्टीडी मतलब कोई चीज़ें अगर स्टेशनरी है तो उसमें कम आती है, तो एक इसका एडवांटेज ही माना जाएगा कि ओनली एक ही मूविंग पार्ट है। अच्छा, ये जो डिस्क है ये भी स्टेनलेस स्टील का बना हो, होता है। अगर आप इसको ठीक से देख पाओगे तो आपको दिखेगा कि ये तो स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है। और स्टेनलेस स्टील का होने की वजह से इसमें बहुत सारे advantages आ जाते हैं। एक तो ये कि इसमें कोरोजन रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। कोरोजन रेजिस्टेंस आपको नाम से ही पता है, स्टेनलेस स्टील है, इसमें स्टेन कम लगेगा। और इसके बारे में स्टील कितने तरह के होते हैं इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी कई बार बात किए ही हैं। तो स्टेनलेस स्टील होने के कारण इसमें कोरोजन रेजिस्टेंस अच्छा होता है। दूसरा, ये हाई प्रेशर को विथस्टैंड कर सकता है। क्यों? क्योंकि इसका जो मेन डिस्क है वो भी स्टेनलेस स्टील का है, अब बाकी सब चीज़ें तो स्टील का ही हैं। ज-, लेकिन जैसे thermostatic steam trap की बात करो, जहाँ पे हम लोग bellow type of thermostatic steam trap है, तो वहाँ पे बेलो जो है वो बहुत हाई प्रेशर को विथस्टैंड नहीं कर सकता है। उसी तरह float type of steam trap में Float जो है वो हाई प्रेशर में फूट सकता है। लेकिन यहाँ पे thermodynamic steam trap की एक अच्छी बात है कि यहाँ पे जो डिस्क है ये स्टेनलेस स्टील की बनी होने की वजह से ये हाई प्रेशर को स्टैंड कर सकता है। और इसलिए जहाँ जहाँ आपका प्रेशर बहुत हाई प्रेशर की स्टीम की लाइन है, वहाँ पे thermodynamic steam trap होता है। उसी तरह ये हाई टेम्परेचर को भी रेजिस्ट कर सकता है क्योंकि ये स्टेनलेस स्टील का बना है, इसलिए सुपर हीटेड स्टीम की लाइनों में आप देखोगे कि thermodynamic steam trap होता है मोस्टली। उसके बाद इसके अलावा ये Water Hammer को स्टैंड कर सकता है क्योंकि Water Hammer होने पर भी ये स्टील की बनी है तो स्टील जल्दी टूटता नहीं है Water Hammer में भी, जबकि float type of steam trap है जिसमें Float है। अगर आपको मैं दिखाऊं अगर Float का, तो आप नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको थोड़ा सा अगर Float टाइप का steam trap का अगर यहाँ पे मैं फोटो, ये, ये, ये जो बॉल है ना, Float है, ये Float Water Hammer में एकदम पिचक जाता है, इसलिए ये float type of steam trap. उसी तरह बेलो जो है, बेलो फूट जाता है। तो ये Water Hammer में भी thermodynamic steam trap की एक एडवांटेज क्या हुई कि Water Hammer में भी ये विथस्टैंड कर सकता है, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेज के बारे में बात कर, कर रहे हैं कि Water Hammer में भी विथस्टैंड कर सकता है। नेक्स्ट इसका एडवांटेज, तो अभी तक आपने क्या समझा कि ये जो भी इसके advantages आ रहे हैं वो इसी बात पे आ रहे हैं कि, कि इसका जो एक मूविंग पार्ट है वो भी स्टेनलेस स्टील का है, यानी सब कुछ स्टील है, तो इसलिए यहाँ पे बहुत सारे इसमें एडवांटेज अराइज हो जा रहे हैं। और प्रेशर स्विंग को भी एब्जॉर्ब कर सकता है इजीली, प्रेशर कम ज़्यादा हो रहा है उसकी वजह से भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। और इसमें ये जो डिस्चार्ज करता है steam trap वो ऑलमोस्ट स्टीम टेम्परेचर पे करता है, इसलिए वाटर लैग, लैगिंग नहीं होता है। अब ये चीज़ आप समझना है कि देखिए हमने बात किया था thermostatic steam trap में कि ये steam trap जो है वो अगर steam trap का स्टीम जाता है तो टेम्परेचर बढ़ जाने की वजह से बेलो या बाईमेटेलिक जो चीज़ें हैं वो एक्सपैंड कर जाती है और steam trap को बंद कर जाती है, और वो तब तक बंद रहती है जब तक कि उसका टेम्परेचर डाउन ना हो, स्टीम टेम्परेचर से जब तक नीचे नहीं है तब तक वापस श्रिंक नहीं होता और तब तक वो खुलता नहीं है, और इसलिए वहाँ पे वाटर लॉगिंग हो जाता है। जबकि यहाँ पे thermodynamic steam trap में जो है वो इतना लो टेम्परेचर पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे ही इस डिस्क के ऊपर की जो स्टीम है, स्टीम जैसे कंडेंस हो जाती है तो ये प्रेशर यहाँ के घट जाता है और वापस ये ट्रैप खुल जाता है और यह वापस स्टीम बाहर, माने सॉरी कंडेंसेट बाहर निकलने चालू हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे इसका एक एडवांटेज बन रहा है कि कंडेंसेट को ज़्यादा देर तक वाटर लैग मतलब लॉग नहीं होता है, माने लाइनों में वाटर कंडेंसेट कंडेंसेट ज़्यादा भरती नहीं है, तो ये भी इसका एक एडवांटेज है। और ऑब्वियसली ये छोटा होता है, inverted bucket की तरफ बड़ा नहीं होता है, या float type of thermodynamic steam trap की तरफ बड़ा नहीं होता, तो ये भी जितना चीज़ें लाइट और स्मॉल हो तो वो एक एडवांटेज माना ही जाएगा। अच्छा, अब disadvantages के बारे में बात करते हैं। जो डिसएडवांटेज का सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज ये है ना कि देखो ये जो डिस्क है, ये जो यहाँ पे आपको डिस्क दिख रहा है, मैं रेड कलर से ले लेता हूँ, ये जो डिस्क है और ये जो सीट है, डिस्क और सीट के बीच में अच्छे से ये डिस्क सीट के ऊपर बैठना चाहिए, नहीं बैठेगा तो ये ट्रैप पासिंग हो जाएगा, ठीक है। तो अगर इस पे सीट के ऊपर ना अगर कोई डर्ट पार्टिकल जाता है ना, तो डर्ट पार्टिकल सीट और डिस्क के बीच में अगर जाता है ना तो वो इरोड कर देता है और इसकी वजह से फिर अच्छे से बैठता नहीं, और बैठने के न बैठने की वजह से ये ट्रैप पासिंग हो जाता है। तो इसलिए डर्ट पार्टिकल का एक बहुत बड़ा समस्या है, that can erode the disc and seat surface, और फिर वो ठीक से बैठेगा नहीं। इसलिए इस तरह के steam trap में स्ट्रेनर मस्ट है, स्ट्रेनर होना ही चाहिए। जबकि हमने बात किया था कि inverted bucket steam trap में स्ट्रेनर नहीं भी हो तो चलेगा, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाया, क्योंकि वहाँ पे जो डर्ट पार्टिकल्स आएगा भी ना, वो डर्ट पार्टिकल जब तक steam trap बंद है तब तक तो वो नीचे ही बैठ जाएगा, डर्ट तो नीचे जाएगा और सीट और डिस्क के बीच में जाएगा नहीं, और जब फ्लो चालू होता है तो पानी के साथ साथ डर्ट भी बाहर निकल जाता है, तो इस तरह का यहाँ पे दिक्कत नहीं आता है। लेकिन जबकि यहाँ पे, यहाँ पे जो भी डर्ट आता है वो प्रॉब्लम करता है। इसके अलावा इसमें ऑपरेशन थोड़ा नॉइजी होता है, जब भी steam trap से जब ये आ, मतलब कंडेंसेट बाहर निकलता है तो आवाज़ होता है।
और एक और चीज़ है कि ये बहुत लो प्रेशर पे या बैक प्रेशर हाई हो तो ये बहुत अच्छा काम नहीं करता। समझते हैं कैसे? देखिए, मैंने thermodynamic steam trap का working principle समझाया था। मैंने बताया था कि प्रेशर डिफरेंस की वजह से जो डायनेमिक सिचुएशन क्रिएट हो रही है उसी की वजह से ये उस उसी को एक working principle बना के ये steam trap काम कर रहा है। मतलब क्या है समझते हैं। जैसे देखिए, मान लीजिए कि जब हमने बात किया था जब तक ये कंडेंसेट आता रहता है तो कंडेंसेट आया, लेकिन अगर थोड़ा गर्म कंडेंसेट आता है और यहाँ पे प्रेशर अच्छा खासा है और जैसे आप बाहर जाता है यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में आने की वजह से वो थोड़ा फ्लैश होता है और फ्लैश होने की वजह से क्या होता है, कुछ स्टीम बनता है और वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बढ़ता है, वेलोसिटी बढ़ता है और इसी की वजह से यहाँ पे प्रेशर घट जाता है और स्टीम भी कुछ ऊपर जा करके इस ट्रैप को बंद कर देता है। working principle आपने नहीं देखा है तो आप नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो में देख लीजिए, मैं रफली यहाँ पे बता रहा हूँ। तो इसका मतलब क्या है कि अंदर का प्रेशर और बाहर के प्रेशर के बीच में एक डिफरेंस होना चाहिए, अच्छा खासा डिफरेंस होगा तभी ये फ्लैशिंग होगा और तभी जाके ये डायनेमिक सिचुएशन क्रिएट होगी। अगर आपका लाइन का ही प्रेशर बहुत कम है, बहुत लो प्रेशर की स्टीम लाइन है, या फिर अगर आउटलेट लाइन में बैक प्रेशर है, यानी एटमॉस्फेरिक में एटमॉस्फेयर में ना करके कोई कंडेंसेट हेडर या कहीं पे डाल रहे हैं जहाँ की प्रेशर ज़्यादा है, तो ये डिफरेंस कम होगा, यानी फ्लैशिंग कम होगा या डायनेमिक डायनेमिक सिचुएशन कम क्रिएट होगी, इसलिए steam trap बहुत अच्छे से काम नहीं कर पाया। तो यही इसके एक दो छोटे मोटे एडवांटेज disadvantages हैं, मोस्टली इसके advantages ही हैं। जितने भी सुपर हीटेड स्टीम लाइन्स है और ये सब है हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर वाली लाइन में ये इस्तेमाल होता है। एनीवे, हम बात करते हैं नेक्स्ट जो पार्ट है वो thermostatic steam trap के एडवांटेज और disadvantages के बारे में बात करते हैं। Thermostatic steam trap मैंने दो तरह के बताए थे, बाईमेटेलिक होता है और बेलो भी होता है। बेलो में क्या करते हैं हम लोग, अल्कोहल डाल देते हैं और अल्कोहल का टेम्परेचर जो बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर रहता है वो पानी से कम रहता है। वो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से वो क्या होता है, एक्सपैंड हो जाता है अंदर का प्रेशर, और उसकी वजह से वो ट्रैप बंद हो जाता है। तो इसके बारे में हमने बात किया ही था, आप प्रीवियस वीडियो देख लेंगे तो आपको working principle अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी हम लोग इसके एडवांटेज और disadvantages के बारे में बात करते हैं। देखिए, सबसे अच्छी बात यह है कि थर्मोडायनेमिक thermostatic steam trap में कि इसमें एक्सीलेंट एयर वेंटिंग होता है। मैंने bellow inverted bucket steam trap के बारे में बात किया था कि इसमें जब स्टार्टिंग में ना बहुत ज़्यादा अगर एयर है तो बहुत ज़्यादा एयर नहीं निकल पाता है, क्योंकि यहाँ पे एयर जो है आ, ये एयर निकलने का ये पोर्ट है वो बहुत छोटा रहता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, जब स्टार्टिंग में जब ट्रैप कुछ भी नहीं था, मान लो फर्स्ट टाइम लाइन में, तो ट्रैप ये खुला ही रहता है, ये फेल ओपन कंडीशन इसको समझिए, क्योंकि ये ट्रैप जो है ना, ये ट्रैप तब बंद होगा जब ये एक्सपैंड करेगा, यानी बाई मेटेलिक ये बेलो जब एक्सपैंड करेंगे तब जाके ये ये डिस्क सीट पे बैठ जाएगा और तब जाके ये बंद होगा। तो अगर कुछ भी नहीं है तो यानी ये खुला ही है, तो जो भी एयर आएंगी मैं ब्लैक कलर से एयर दिखाता हूँ, जो भी एयर आएंगी वो स्टार्टिंग में आराम से निकल जाएंगी, कंडेंसेट जो भी आएंगे वो स्टार्टिंग में आराम से निकल जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए ये इसमें एक्सीलेंट एयर वेंटिंग है, ठीक है। दूसरा इसका एडवांटेज है कि फ्रीक्वेंट, जहां पे फ्रीक्वेंटली स्टार्टअप और शटडाउन हो रहा है तो वहां पे ये बेस्ट माना जाता है। क्यों, समझते हैं। देखिए, जब भी कोई ट्रैप ना बंद होता है ना, steam trap बंद होता है, तो कंडेंसेट जो है वो लाइनों में जमा हो जाती है। क्यों जमा हो पाती है? क्योंकि हमने बात किया था कि जैसे ये आप इसी में इस लाइन की भी बात करो तो, या फिर thermodynamic steam trap की ही बात करो, तो वो जो स्टीम की प्रेशर है वही प्रेशर कंडेंसेट को बाहर निकालने के काम में आती है, अदरवाइज वो ट्रैप बंद है, समझ रहे हैं। उसी तरह आ, ये यहाँ पे ये कंडीशन नहीं है, यहाँ पे भी ये Float and thermostatic में, बट thermodynamic steam trap में आप देखो कि जो स्टीम की लाइन की प्रेशर है ना वही इस ट्रैप को तो ऊपर उठा रही है, अदरवाइज तो ये ट्रैप बंद है। तो इसलिए क्या है कि अगर स्टीम माने यूनिट शट डाउन हो गया तो लाइन में कंडेंसेट जमा हो जाएगी। जबकि thermostatic steam trap में क्या है कि अगर यूनिट शट डाउन है तो ये steam trap खुला ही है, यानी जो भी कंडेंसेट बनेगा वो कंडेंसेट, मैं कंडेंसेट को अगर रेड ब्लू कलर से दिखाऊं तो जो भी कंडेंसेट बनेगा वो कंडेंसेट बाहर निकलते रहेगा। तो यही इस पॉइंट से एक सबसे बड़ा एडवांटेज हो जाता है कि अगर जहां बार बार शटडाउन स्टार्टअप करना है तो कंडेंसेट जो है बंद होने के दौरान कंडेंसेट यहाँ पे बहुत ज़्यादा इकट्ठा नहीं होता है, और बहुत ज़्यादा जहाँ पे कंडेंसेट इकट्ठा नहीं होगा वहाँ पे फ्रोस्ट बनने की, मतलब ऐसे भी बहुत सारे होता है ना फॉरेन कंट्री में जहाँ टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है और वहाँ पे प्लांट बंद है तो पानी अंदर बर्फ जम सकता है, तो फ्रोस्ट होने से तो steam trap डैमेज हो जाएगा। जबकि यहाँ पे thermostatic steam trap में प्रॉब्लम नहीं है, बंद कंडीशन में भी जब प्लांट बंद है तब भी जो भी पानी बनेगा वो अल्टीमेटली वो बाहर ही निकल जाएगा, वहाँ पे इकट्ठा होके नहीं रहेगा। तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। दूसरा ये कि इसमें फ्लैश स्टीम लॉस मिनिमम है। क्यों? क्योंकि जो स्टीम कंडेंसेट जो है ना, कंडेंसेट सैचुरेशन टेम्परेचर पे नहीं निकलता है। क्योंकि जैसे मान लो कि स्टीम जो भी आ रही थी वो स्टीम की वजह, टेम्परेचर की वजह से अगर ये ट्रैप बंद हो चुका है, अगर एक बार ये बंद हो चुका है तो तब तक नहीं खुलेगा जब तक ये वापस कॉन्ट्रैक्ट ना हो। और ये वापस कॉन्ट्रैक्ट कब होगा? जब इसका टेम्परेचर सैचुरेशन टेम्परेचर से गिर जाएगा, तभी ये बेलो या बाईमेटेलिक ट्रैप कॉन्ट्रैक्ट होगा और ये steam trap खुलेगी। तो इसका मतलब जब भी कंडेंसेट जाएगा बाहर वो कंडेंसेट का टेम्परेचर सैचुरेशन टेम्परेचर से लोअर ही होगा, और उस कंडेंसेट का टेम्परेचर सैचुरेशन टेम्परेचर से लोअर होगा तो फ्लैश स्टीम तो नहीं निकलेगी, तो फ्लैश स्टीम मिनिमम होता है। अच्छा, Water Hammer के बारे में बात करेंगे कि Water Hammer ये सह पाएगा कि नहीं। मैंने बात किया था कि बेलो टाइप ऑफ अगर thermostatic steam trap है तो ये तो Water Hammer बिल्कुल नहीं सह पाता है, बेलो फूट जाता है। लेकिन बाई मेटेलिक में अगर दोनों मेटल्स ही हैं, मेटल सह सकता है तो Water Hammer can withstand अगर बाई मेटेलिक टाइप ऑफ thermostatic है।
ठीक है। लाइट वेट एंड कॉम्पैक्ट, ये भी छोटा होता है, इन्वर्टेड बकेट या float type of thermodynamic steam trap की तरह बड़ा नहीं होता है, तो छोटा है, तो ये एक एडवांटेज ही है। डिसएडवांटेज की बात करें, डिसएडवांटेज का सबसे बड़ा बात है कि इसमें अगर कोई डर्ट आ जाए तो डर्ट पार्टिकल जो भी आएगा वो सबसे, डर्ट तो अल्टीमेटली नीचे ही आके, यानी वो सीट पे बैठ जाना है। डर्ट जो भी आएगा ना, डर्ट को मैं ब्लैक कलर से अगर दिखाऊं तो जो भी डर्ट आएगा वो अल्टीमेटली जाके यहाँ पे सीट पे बैठ जाएगा। तो सीट में बैठने की वजह से हो सकता है कि डिस्क और सीट के बीच में एक गैप क्रिएट कर दे, तो thermo, thermostatic steam trap open या क्लोज कंडीशन में रह जाए। तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम है, इसीलिए इसमें भी एक स्ट्रेनर देना इंपॉर्टेंट है और स्ट्रेनर रहते भी हैं इस तरह के स्टीम ट्रैप्स में। दूसरा पॉइंट, इसमें मैंने बताया था कि जो बेलो है वो बेलो बहुत हाई टेम्परेचर और बहुत Water Hammer नहीं सह पाता है, तो इसलिए ये सुपर हीटेड स्टीम लाइनों में कम यूज होती है क्योंकि बेलो फूट सकता है। उसी तरह Water Hammer की वजह से भी फूट सकता है। बाई मेटेलिक टाइप कहीं कहीं यूज होता है, लेकिन mostly super heated steam line में thermodynamic steam trap ही यूज होता है। अच्छा, एक और इसमें बात है, इसमें कंडेंसेट बैकअप का प्रॉब्लम है। मैंने बताया था, अभी भी हमने बात किया था तो बताया था कि जब भी कंडेंसेट जो है ना, जब एक बार ट्रैप बंद हो गया, गर्म स्टीम आया तो इसकी वजह से ये ट्रैप बंद हो गया, तो जब तक कंडेंसेट का टेम्परेचर बहुत लो टेम्परेचर तक नहीं जाएगा, ये तो वापस एक्सपेंड हुआ तो कॉन्ट्रैक्ट होगा ही नहीं, इसलिए कंडेंसेट यहाँ पे बैकअप होता रहेगा। और जब कंडेंसेट बैकअप होगा और कुछ ना कुछ CO2 और ये सभी कंडेंसेट के साथ एब्जॉर्ब होकर के कार्बोनिक एसिड बना लेता है और कार्बोनिक एसिड कोरोजन लीड करता है। तो जहां भी अगर कंडेंसेट बन रहा है और कंडेंसेट तुरंत बाहर नहीं निकले तो वहां पे कार्बोनिक एसिड कोरोजन होने के चांसेज हैं, और ये thermostatic steam trap का एक डिसएडवांटेज है और इसकी वजह से होता है। तो यही चीज़ है कि कंडेंसेट बैकअप यहाँ पे एक इसका डिसएडवांटेज है और इसकी वजह से इसमें कार्बोनिक एसिड कोरोजन भी हो सकता है। और यहाँ पे इसीलिए इसको बहुत कम जगह पे जहाँ पे कंडेंसेट बैकअप टॉलरेट कर सकते हैं वहीं पे इसको यूज किया जा सकता है, ठीक है। इसमें एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसको मैं समझाता हूँ, देखता हूँ समझा पाता हूँ कि देखिए जो ये steam trap जो डिजाइन किया गया ना, जिस प्रेशर पे, उसी प्रेशर पे ये प्लांट में आकर के सेट होना चाहिए कि आपका प्लांट इस ये स्टीम है लाइन की प्रेशर इतनी रहती है और उसी प्रेशर के अनुसार इसकी सेटिंग होनी चाहिए, और उसी प्रेशर पे अगर इसकी सेटिंग हुई तभी ये ट्रैप अच्छा से काम करता है। मान लीजिए कि हमने एक ट्रैप डिजाइन किया, उसका प्रेशर इस तरह से है कि वो सैचुरेशन टेम्परेचर 130 डिग्री सेल्सियस है, उसके लिए हमने ये लाइन, अ, steam trap को सेटिंग कर दिया। अब मान लीजिए इस ट्रैप को अगर आप एक ऐसी लाइन पे लगा देते हैं जिसका प्रेशर कम हो, उसका सैचुरेशन टेम्परेचर 120 डिग्री सेल्सियस हो, तो ये ट्रैप क्या होगा? इसका मतलब ये 130 डिग्री सेल्सियस पे ये एक्सपैंड होकर ट्रैप बंद होता है, यानी ये trap almost most of the time खुला ही रहेगा। यानी अगर ये ट्रैप को लोअर प्रेशर पे यूज किया जाएगा तो ये लाइव स्टीम को डिस्चार्ज करने लगेगा, ये प्रॉब्लम है। अच्छा, इसी steam trap को अगर हायर प्रेशर की लाइन में लगा दें, ऐसे लाइन में जिसका 150 डिग्री सेल्सियस करस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर है, ऐसे जगह पे लगा दें तो क्या होगा?
कि एक बार 130 पे एक्सपेंड हुआ है और जब तक 130 से टेम्परेचर लोअर नहीं जाएगा ये खुलेगा ही नहीं। इसका मतलब क्या है, इसमें भयानक कंडेंसेट बैकअप हो जाएगा। तो इसीलिए इसका एक डिसएडवांटेज है कि ये एक स्टीम का प्रेशर होता है प्लांट पे, उसी पे सेट होना चाहिए तभी ये काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने thermodynamic thermostatic steam trap के एडवांटेज disadvantages के बारे में बात किया है। Inverted bucket steam trap के बारे में ऑलरेडी हमने बात कर रखा है। Float steam trap के एडवांटेज disadvantages ऑलमोस्ट सिमिलर ही हैं, मैं थोड़ा ब्रीफली बता देता हूँ। इसमें सबसे बड़ा float steam trap का जो एडवांटेज disadvantage की बात किया जाए तो सबसे बड़ा एडवांटेज तो ये है कि स्टार्टिंग में इसमें एयर वेंटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, क्योंकि स्टार्टिंग में ये steam trap खुला ही है, क्योंकि ये भी आपका गर्म होने की वजह से एक्सपैंड होता है, ये भी खुला है, नीचे वाला पार्ट भी खुला है, तो जो भी एयर आती है वो एयर आसानी से निकल जाती है। उसी तरह कंडेंसेट जो भी आता है, जो भी कंडेंसेट आता है कंडेंसेट भी आसानी से निकल जाता है। इसका डिसएडवांटेज क्या है, इसका डिसएडवांटेज है ये Water Hammer नहीं सह सकता है क्योंकि ये float फूट जाता है, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेज। तो अभी हमने सारे टाइप के steam trap के बारे में हमने एडवांटेज disadvantages बात कर लिए हैं। अब नेक्स्ट पार्ट में हम लोग डिफरेंट टाइप के steam trap का यूजेज देखेंगे, कि एप्लीकेशन देखेंगे कि कौन सा steam trap कहाँ पे यूज होता है। तो मतलब अगर आपने एडवांटेज disadvantage ठीक से समझ लिया है तो वो आप बहुत अच्छे से प्रेडिक्ट कर भी पाएंगे, बट फिर भी हम उसको समराइज करेंगे। एटलीस्ट रिफाइनरी या पावर प्लांट में जहाँ पे यूज होते हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और फिर हम लोग डिफरेंट टाइप के steam trap के इमेजेस देखेंगे और पहचानने की कोशिश करेंगे कि कौन सा इमेज किस टाइप के steam trap का है। बहुत तरह के आजकल के जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होते हैं जैसे बीओई एग्जाम, उसमें भी ये पूछा जाता है, दिखाया जाता है steam trap को और पहचानने के लिए पूछा जाता है, या किसी कोई अगर जॉब के लिए तैयारी कर रहा है और उसका प्रैक्टिकल एग्जाम है वहाँ पे भी ये काम आएगा। तो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग इस एस्पेक्ट को देखेंगे। तो अभी इस वीडियो को यहीं स्टॉप करते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।